नमस्कार दोस्तों, infratalks के बहुत ही फ्रेश एपिसोड में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की दोस्त सबसे पहली अपडेट निकल कर आ रही है केरला गवर्नमेंट को लेकर, जहां पर दोस्तों केरला स्टेट में जो रेलवे और रोड लेवल क्रॉसिंग होती है वहां पर जो ट्रैफिक है उसको रिड्यूस करने के लिए केरला गवर्नमेंट के द्वारा डिसाइड किया गया है कि वो ये लेवल क्रॉसिंग्स है यहाँ पर कुछ over bridges and under bridges का कंस्ट्रक्शन करने वाले हैं। एंड इसके लिए उन्होंने एक ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट साइन कर लिया है जो कि Kerala government, ministry of road transport and highways and ministry of railways, इन तीनों के बीच में साइन किया गया है। तो दोस्तों एस्टिमेट के अकॉर्डिंग जो केरला गवर्नमेंट है उनका कहना है कि उनकी स्टेट में टोटल 428 लेवल क्रॉसिंग्स हैं, जिसमें से 143 इस तरह की है कि जहां पर जो ट्रैफिक फ्लो है वो काफी ज्यादा है। एंड इसी के चलते जो रोड्स इन लेवल क्रॉसिंग्स को कनेक्ट करते हैं वहां पर भी जो ट्रैफिक है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। एंड इसी को रिड्यूस करने के लिए ये लेवल क्रॉसिंग्स है यहाँ पर under bridges and over bridge का कंस्ट्रक्शन किया जाने वाला है, ताकि इन लेवल क्रॉसिंग्स पर जो ट्रैफिक है वो काफी ईजिली एंड स्मूथली फ्लो हो सके। अगली दोस्तों अपडेट निकल कर आ रही है राजस्थान स्टेट गवर्नमेंट को लेकर, जहां पर दोस्तों राजस्थान स्टेट की जो स्टेट इकोनॉमी है उसको बूस्ट प्रोवाइड करवाते हुए Invest Rajasthan 2022 से पहले से ही जो राजस्थान गवर्नमेंट है उन्होंने कई सारे MOU sign कर लिए हैं, जिसके अंतर्गत राजस्थान स्टेट में हमें आने वाले समय में 78,700 करोड़ रुपीस की बड़ी investment होती हुई देखने को मिलेगी। तो दोस्तों थोड़ा सा मैं आपको डिटेल में बताऊं तो जो MOU sign किए गए हैं इनके अकॉर्डिंग आने वाले समय में राजस्थान के गिलोत, भिवाड़ी, नीमराना, जयपुर, उदयपुर, अलवर, इस तरह की जो डिस्ट्रिक्ट्स एंड इस तरह की जो सिटीज हैं वहां पर सबसे ज्यादा investment होती हुई देखने को मिलेगी, जहां पर solar panels and cells, cement, limestone, electronic products, इन सब चीजों की मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी। एंड मोस्टली जो इन्वेस्टमेंट्स होनी है इनके चलते राजस्थान स्टेट में आने वाले समय में कुछ न्यू मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स को भी सेटअप किया जाने वाला है। तो कह सकते हैं कि राजस्थान स्टेट इकोनॉमी के लिए काफी बड़ी अपडेट है। बढ़ते हैं दोस्तों अगली अपडेट की तरफ जो निकल कर आ रही है gorakhpur metro प्रोजेक्ट को लेकर, जहां पर दोस्तों गोरखपुर के जो लोग हैं उनको भी मेट्रो की कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाने के लिए the public investment board जो कि हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में वर्क करता है उनके द्वारा gorakhpur metro का जो फेज 1 है उसको प्रूफ कर दिया गया है। एंड now इसके चलते गोरखपुर में जो मेट्रो का काम है वो अब स्टार्ट हो सकता है। तो दोस्तों एज ऑफ now जो यूपी स्टेट है वहां पर एक्सप्रेसवे के साथ साथ में जो मेट्रो वर्क है उस पर भी उतनी तेजी से ही काम किया जा रहा है। एंड करंटली नोएडा, आगरा, लखनऊ, कानपुर यहाँ पर जो मेट्रो का काम है वो चल रहा है। एंड इसके अलावा बहुत सारी ऐसी सिटीज है जहां पर जो मेट्रो सिस्टम है वो प्रपोज भी है, जिसके अंतर्गत गोरखपुर भी इंक्लूडेड है। एंड now इसको अप्रूव भी किया जा चुका है। और वहीं बात करें gorakhpur metro की तो यहाँ पर सबसे पहले जो लाइट मेट्रो है जिसके 3 कोचेस होंगे उसको ऑपरेट किया जाएगा। एंड इसका जो DPR है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर 2 कॉरिडोर्स जिनकी टोटल लेंथ 27.84 किलोमीटर की होगी उनको बनाया जाएगा, जो कि इस प्रोजेक्ट का फेज 1 होगा। एंड इसमें से भी जो पहला कॉरिडोर है जो कि अराउंड 15.14 किलोमीटर का होगा उसको अभी अप्रूव किया गया है। एंड ये जो कॉरिडोर होगा इसको डेवलप करने के लिए 2670.37 करोड़ रुपए स्पेंड किए जाएंगे, जिसके अंतर्गत यहाँ पर 14 स्टेशन का भी कंस्ट्रक्शन किया जाने वाला है। और इसकी जो डेडलाइन है वो 2024 रखी गई है। और साथ साथ में इसका जो काम है उसको Uttar Pradesh metro rail corporation limited के द्वारा इंप्लीमेंट किया जाएगा। और एज ऑफ now इसकी जो DPR है वो भी अप्रूव हो चुकी है। एंड एक बार यहाँ पर जो मेट्रो है वो कंप्लीट हो जाने के बाद में गोरखपुर यूपी स्टेट की वो 6th city होगी जहां पर मेट्रो की अवेलेबिलिटी होगी, क्योंकि इससे पहले नोएडा, गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर, आगरा इनमें से कुछ सिटीज को जो मेट्रो है अवेलेबल हो चुकी है एंड कुछ सिटीज में मेट्रो कंस्ट्रक्शन चल रहा है। अगली दोस्तों अपडेट निकल कर आ रही है हमारे इंडियन borderinfrastructure को लेकर, जहां पर दोस्तों हमारी ministry of road transport and highways इनके द्वारा हमारे देश का जो borderinfrastructure है उसको लेकर एक डेटा रिलीज किया गया है एंड उस डेटा के अकॉर्डिंग लास्ट पिछले 5 सालों के अंदर अंदर हमारे देश के जो बॉर्डर एरियाज है वहां पर 4358 किलोमीटर के जो न्यू नेशनल हाईवेज है उनको बनाकर कंप्लीट कर दिया गया है, जिनके ऊपर 70,733 करोड़ रुपये स्पेंड किए गए हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि लास्ट ईयर से हमारे जो borderinfrastructure है उस पर काफी स्पेशल फोकस दिया जाने लगा है एंड इसी के अंतर्गत वहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको तेजी से कंप्लीट किया जा रहा है। और क्योंकि दोस्तों जो हमारे देश की जो बॉर्डर स्टेट्स हैं वो डिफिकल्ट एंड हिली एरियाज में लोकेटेड है, तो यहाँ पर काफी तेजी से जो रोड्स हैं उनका कंस्ट्रक्शन करना एक काफी मुश्किल काम है। लेकिन हमारी जो ministry of road transport and highways है वो काफी अच्छा काम कर रही है, जहां पर उन्होंने लास्ट 5 सालों के अंदर अंदर 4358 किलोमीटर के नेशनल हाईवेज को कंप्लीट कर दिया है। और ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है, नहीं, यहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर अभी भी काम चल रहा है, जिसके अंतर्गत उत्तराखंड स्टेट में 81, वेस्ट बंगाल में 53, असम में 51, अरुणाचल प्रदेश में 47, नागालैंड में 44, हिमाचल प्रदेश में 41, जम्मू एंड कश्मीर में 34, मणिपुर में 31, सिक्किम में 29, त्रिपुरा, मिजोरम एंड मेघालय में 22 एंड लद्दाख में 2 प्रोजेक्ट्स पर काम किया जा रहा है। अगली दोस्तों अपडेट निकल कर आ रही है हमारी इंडियन पोर्ट्स की cargohandling कैपेसिटी को लेकर, जहां पर दोस्तों हमारी ministry of ports, shipping and waterways की तरफ से कहा गया है कि लास्ट 7-8 सालों के अंदर अंदर हमारे देश के जो इंडियन पोर्ट्स हैं उनकी जो cargohandling कैपेसिटी है वो ऑलमोस्ट डबल हो चुकी है, जो कि ये शो करती है कि हमारे गवर्नमेंट का one of the flagship programme यानी कि जो sagarmala स्कीम है उसको काफी परफेक्टली एग्जीक्यूट किया जा रहा है। तो दोस्तों एज ऑफ now ये तो कोई भी इग्नोर नहीं कर सकता है कि हमारे देश में minister of road transport highways यानी कि जो nitingadkari जी हैं वो तो उनका काम काफी अच्छे ढंग से कर रहे हैं एंड एज ऑफ now हमारे देश में जो bharatmala परियोजना है उसको काफी अच्छे तरह से एग्जीक्यूट भी किया जा रहा है। और वहीं बात करें sagarmala प्रोग्राम के बारे में तो हमारी जो ministry of ports, shipping and waterways है इनके अकॉर्डिंग हमारे देश की जो 12 मेजर पोर्ट्स हैं उनकी जो cargohandling कैपेसिटी है वो फाइनेंशियल ईयर 2013-14 में जो कि 800.52 मिलियन टन पर एनम तक हुआ करती थी वो अब इंक्रीज होकर फाइनेंशियल ईयर 2020-21 में 1560.61 मिलियन टन पर एनम तक पहुंच गई है। एंड इसी के साथ साथ में हमारे देश में नॉन मेजर पोर्ट्स जो कि अराउंड 200 के करीब हैं उनकी भी जो cargohandling कैपेसिटी है वो फाइनेंशियल ईयर 2013-14 में जो कि 599.47 मिलियन टन पर एनम तक हुआ करती थी वो फाइनेंशियल ईयर 2020-21 में इंक्रीज होकर 1002.24 मिलियन टन पर एनम तक पहुंच गई है। एंड ओवरऑल इसके चलते 2013-14 से लेकर फाइनेंशियल ईयर 2020-21 तक हमारे देश की जो सभी के सभी पोर्ट्स की cargohandling कैपेसिटी है वो 1400 मिलियन टन पर एनम से इंक्रीज होकर 2562.85 मिलियन टन पर एनम तक पहुंच गई है, जो कि ऑलमोस्ट डबल के करीब है। और दोस्तों वहीं इसके साथ साथ में 2014 के बाद में हमारे देश में sagarmala स्कीम के अंतर्गत कोई भी न्यू पोर्ट का कंस्ट्रक्शन नहीं किया गया है। और वैसे स्पेसिफिकली देखा जाए तो हमारे देश में अभी एज ऑफ now जो न्यू पोर्ट्स हैं उनकी जरूरत भी बहुत ही कम है, क्योंकि हमारे देश में बहुत सारी पोर्ट्स ऐसी हैं जो कि बहुत ज्यादा छोटी हैं एंड उनको अपग्रेड करके ही बड़ी पोर्ट्स में कन्वर्ट किया जा सकता है।
अगली अपडेट भी दोस्तों हमारी Union Ministry of Port Shipping and Waterways की तरफ से ही आ रही है, जहां पर हमारे देश में स्पेसिफिकली जो गुजरात स्टेट है वहां पर जो seaplane सर्विसेज हैं उनको और भी इंक्रीज करने के लिए हमारी Union Ministry of Port Shipping and Waterways की तरफ से कहा गया है कि उन्होंने हमारी मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के साथ में एक MOU sign कर लिया है। एंड इस MOU के अकॉर्डिंग हमारी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का उड़ान रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम है उसके अंतर्गत गुजरात स्टेट में 3 और प्लेसेस को आइडेंटिफाई किया गया है जहां पर seaplane सर्विस को इंट्रोड्यूस किया जाएगा। तो दोस्तों एज ऑफ now इस रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के अंतर्गत Sabarmati river front and Statue of Unity यहां पर जो seaplane सर्विसेज हैं उनको स्टार्ट किया जा चुका है। एंड now Gujarat state में 3 और प्लेसेस को भी आइडेंटिफाई किया गया है जहां पर ये seaplane सर्विस को इंट्रोड्यूस किया जाएगा। और वहीं बात करें प्लेसेस की तो Sabarmati river, Sardar Sarovar dam, Shatrunjay dam, यहाँ पर जो seaplane सर्विसेज हैं उनको इंट्रोड्यूस किया जाने वाला है, जिसके चलते आने वाले समय में गुजरात स्टेट में जो seaplane सर्विसेज हैं वो और भी बेहतर होती हुई दिखाई देंगी। बढ़ते हैं दोस्तों अगली अपडेट की तरफ जो निकल कर आ रही है उड़ीसा स्टेट में बनने वाले एक न्यू animalcorridor को लेकर, जहां पर दोस्तों उड़ीसा स्टेट में जो एनिमल्स हैं उनकी सेफ मूवमेंट, स्पेसिफिकली जो एलिफेंट्स हैं उनकी सेफ मूवमेंट के लिए हमारी जो Ministry of Road Transport and Highways है उनकी तरफ से डिसाइड किया गया है कि वो उड़ीसा में एक न्यू animalcorridor का कंस्ट्रक्शन करेंगे, जो कि एक तरह का फ्लाईओवर होगा एंड जल्दी इसका जो कंस्ट्रक्शन है उसको भी लॉन्च कर दिया जाएगा। तो दोस्तों जो फ्लाईओवर होगा इसको उड़ीसा स्टेट के संबलपुर एंड रायरोखाल टाउन, जो कि दोनों के दोनों संबलपुर डिस्ट्रिक्ट में ही आते हैं, इनके बीच में कंस्ट्रक्ट किया जाएगा। एंड इसकी जो लेंथ होगी वो अराउंड 1 किलोमीटर की होगी, जो कि उड़ीसा स्टेट में फर्स्ट ऑफ इस कंस्ट्रक्चर होने वाला है। और वहीं बात करें इसकी जरूरत की तो करंटली नेशनल हाईवे 55 जो कि उड़ीसा स्टेट में कटक को संबलपुर से कनेक्ट करता है, ये जो नेशनल हाईवे है ये फॉरेस्ट एरिया से होकर गुजरता है, जहां पर डेली जो उड़ीसा स्टेट की फॉरेस्ट एंड एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से ये जो एलिफेंट्स हैं इनको रोड क्रॉस करने के लिए उनकी हेल्प करनी पड़ती है। एंड इसके चलते बहुत लोगों को एंड साथ साथ में जो एलिफेंट्स हैं उन दोनों को ही प्रॉब्लम होती है। एंड दोस्तों इसी को रिड्यूस करने के लिए फिर जो कहें इस प्रॉब्लम को रिमूव करने के लिए हमारी जो Ministry of Road Transport and Highways है उनकी तरफ से प्लान बनाया गया है, जिसके अंतर्गत वो इस 1 किलोमीटर लंबे फ्लाईओवर का कंस्ट्रक्शन करेंगे। और इसी के साथ साथ में क्योंकि जो नेशनल हाईवे है ये काफी फॉरेस्ट एरिया से होकर गुजरता है, तो इसके चलते 12 और भी अंडरपासेस को यहाँ पर प्लान किया गया है। लेकिन सबसे पहले जो 1 किलोमीटर का फ्लाईओवर है इसका ही कंस्ट्रक्शन किया जाने वाला है। आज की दोस्तों लास्ट अपडेट निकल कर आ रही है indianrailways के द्वारा डेवलप किए जाने वाले एक न्यू रेल लाइन प्रोजेक्ट को लेकर, जहां पर दोस्तों केरला स्टेट के जो ट्राइबल एरियाज है वहां पर रेल ट्रांसपोर्टेशन को और भी बेहतर बनाने के लिए हमारे जो कोंकण रेलवे डिवीजन है उनकी तरफ से Thalassery Wayanad Mysuru rail line इसका जो एरियल सर्वे है उसको स्टार्ट कर दिया है, जो कि अगले 10 दिनों के अंदर अंदर कंप्लीट भी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये जो सर्वे है ये आज से 4-5 दिन पहले ही स्टार्ट हो चुका है, लेकिन इसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो मुझे अब पता चली है, इसके लिए मैं आपको अभी बता रहा हूँ। और वहीं बात करें सर्वे की तो जो सर्वे है ये एक हेलीबोर्न जियोफिजिकल मैपिंग टेक्निक वाला सर्वे है, जो कि एक इस तरह की टेक्निक है जिसको CSIR NGRI Hyderabad के द्वारा डेवलप किया गया है। एंड इस एरियल सर्वे के according soil structure, rock formations, underground water sources, marshy land, इन सब चीज़ों को चेक किया जाएगा। और फिर जो सर्वे हुआ इसको असेस करने के बाद में ये देखा जाएगा कि अगर रूट में कोई इंप्रूवमेंट और चेंजेस की जरूरत है तो उसको चेंज भी किया जा सकता है।
तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप अपनी तरफ से अपडेट सबमिट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके सबमिट कर सकते हैं। और अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आपका वीडियो को देखने के लिए।